अस्सलाम वालेकुम how are you grade five and grade four? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे आप लोग। अच्छा जी grade five and grade four हम लोगों ने एक न्यू टॉपिक स्टार्ट किया था that is about ecosystem अपना यूनिट स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने इकोसिस्टम की डेफिनेशन को बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था कि ऐसा इन्वायरमेंट जिसमें लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करती हैं this is called ecosystem. उसकी एग्जांपल हम लोगों ने देखी थी, कोई भी पॉन्ड हो सकता है, किसी भी पॉट के नीचे का जो मट्टी होती है उसके अंदर जो एनिमल्स होते हैं, जो जानवर होते हैं, वो उसका हिस्सा हो सकते हैं। फिर हम लोगों ने देखा था किसी भी रॉक के नीचे कोई अगर इन्वायरमेंट बना हुआ है तो वो इकोसिस्टम हो सकता है, कोई भी घर हो सकता है, आप लोगों का अपना घर हो सकता है, आप लोग खुद जो हैं वो एक पूरा इकोसिस्टम है। मतलब कि हमारी ओवरऑल जो पूरी वर्ल्ड होती है वो सारे का सारा एक इकोसिस्टम होता है। यहाँ पे हम लोगों ने इकोसिस्टम के कुछ दो पार्ट्स देखे थे कि इकोसिस्टम में कौन कौन से दो पार्ट्स होंगे, एक लिविंग थिंग और एक नॉन लिविंग थिंग। आज जो हम लोगों ने स्टार्ट करना है वो है काइंड्स ऑफ इकोसिस्टम, कि इकोसिस्टम की कितनी काइंड्स होती हैं। इकोसिस्टम की बहुत सी काइंड्स होती हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन हम यहाँ पे जस्ट फाइव को डिस्कस करेंगे आपके साथ। Number one tundra, number two rain forest, number three desert, number four grassland, number five wetland. इनमें से हम दो को आज एक्सप्लेन करेंगे और तीन को नेक्स्ट लेक्चर में। पहले देख लेते हैं कि इनका ओवरव्यू क्या है। टंड्रा जो है हमारे पास बहुत कोल्ड एरिया होता है, सबसे ज़्यादा कोल्ड एरिया जो हमारे पीक पे सबसे कोल्ड होता है। उसके बाद हमारे पास आता है रेन फॉरेस्ट। रेन फॉरेस्ट में हमारे पास एक ऐसा फॉरेस्ट होता है, होता ये फॉरेस्ट है लेकिन इसमें पानी की बहुत ज़्यादा कसरत होती है, मतलब इसमें इसमें बारिश बहुत ज़्यादा होती है इस फॉरेस्ट में, और यहाँ के जो एनिमल्स और प्लांट्स हैं ये बहुत अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सकते हैं। उसके बाद डेजर्ट, डेजर्ट में हर जगह पे मट्टी मट्टी होती है। उसके बाद ग्रास लैंड, ग्रास लैंड में आपको नाम से ज़ाहिर हो रहा है कि ग्रास का एरिया जितना भी होता है वो ग्रास लैंड में। And wet land, wet land हमारे पास एक ऐसा एरिया होता है जो कि हमेशा गीला रहता है। यहाँ पे प्लांट्स और एनिमल्स सर्वाइव ही पानी में करते हैं। ओके जी, सबसे पहले है टंड्रा, सबसे कोल्ड रीजन है ये हमारा, और इसकी जो सरफेस होती है वो हर वक्त फ्रोज़न रहती है, मतलब कि मट्टी वाली रहती है। आपने फ्रोज़न मूवी देखी होगी ना, तो उस मूवी में वो फ्रोज़न पता ना कहाँ पे जाके बस जाती है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी होती है और हमेशा वहाँ पे सर्दी ही रहती है। फिर उनको एक इस तरह का एनिमल भी मिलता है, तो इस तरह के एरिया में वो जाके रहती है जहाँ पे उसकी जो बर्फ़, जो वो बर्फ़ बनाती है वो बर्फ़ के एरिया में ही रहे, वो आम इंसानों को तंग ना करे। तो वो टंड्रा रीजन में चली जाती है दरअसल। तो यहाँ पे देखिए ज़रा, टंड्रा रीजन जो होता है वो सारा साल ठंडा रहता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है और उसकी सरफेस मतलब कि उसकी ज़मीन भी बर्फ़ से ही बनी हुई होती है सारी। और यहाँ पे ट्रीज़ जो है वो बिल्कुल भी ग्रो नहीं करते, क्योंकि बर्फ़ के अंदर ट्रीज़ को जो है वो कोई भी न्यूट्रिएंट वगैरह नहीं मिल सकता। यहाँ पे छोटी छोटी सी ग्रास जो होती है वो ग्रो कर सकती है, वो भी कहीं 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 पे बहुत मुश्किल से मिलती है। और यहाँ के जो आपके एनिमल्स होते हैं वो आर्कटिक फॉक्स होती है एंड कैरिबू होता है। और ये रीजन बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। और यहाँ के इकोसिस्टम में लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स भी मौजूद होती हैं। लिविंग थिंग्स जैसे कि एनिमल्स हो गए या फिर छोटी छोटी सी ग्रास हो गई, ये लिविंग थिंग्स हो गए। और कभी कभी जब ह्यूमन बीइंग्स यहाँ पे जाके विज़िट करते हैं तो वो भी उस इकोसिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे नॉन लिविंग थिंग्स चीज़ें कौन कौन सी हैं, यहाँ पे लाइट है, एयर है, स्नो है, ये सारी की सारी हमारी नॉन लिविंग थिंग्स हैं। तो ये living things and non living things मिलकर अपना एक इकोसिस्टम बनाती हैं जिसको हम टंड्रा इकोसिस्टम कहते हैं। नेक्स्ट देखिए ज़रा, नेक्स्ट है हमारे पास रेन फॉरेस्ट। अच्छा जी, रेन फॉरेस्ट में क्या है? Rain forest ecosystem is composed of of tall evergreen trees. के रेन फॉरेस्ट इकोसिस्टम में बहुत ज़्यादा ट्रीज़ होते हैं। टंड्रा में हम लोगों ने देखा कि वहाँ पे ट्रीज़ बिल्कुल भी नहीं होते, लेकिन जो रेन फॉरेस्ट होता है वहाँ पे ट्रीज़ बहुत ज़्यादा होते हैं। इसकी वजह क्या है? क्योंकि ये फॉरेस्ट में तो होते ही प्लांट्स हैं, होते ही ट्रीज़ हैं, लेकिन इसकी वजह क्या है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा एवरग्रीन प्लांट होते हैं कि यहाँ पे <clears throat> साल के ज़्यादातर हिस्से में बारिशें होती हैं, ठीक है। उसके बाद है, अब यहाँ पे हैवी एनुअल रेनफॉल होती है, हर साल बहुत ज़्यादा बारिश होती है। उसके बाद हाई एवरेज टेम्परेचर होता है यहाँ पे। उसके बाद है poor quality soil due to lack of nutrient, लेकिन इसकी जो सॉइल होती है उसमें लैक ऑफ न्यूट्रिएंट नहीं होता है, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा बारिश होती है। रिच इन बायोडाइवर्सिटी तो इन फीचर्स की वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्लांट्स ग्रो करते हैं। यहाँ पे एनिमल्स बहुत अच्छे तरीके से रह सकते हैं, क्योंकि उनको हर वक्त प्लांट्स जो हैं वो मौजूद मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर ह्यूमन बीइंग्स चले जाएँ विज़िट करने के लिए तो वो भी अच्छे तरीके से रह सकते हैं, क्योंकि दरख्तों पे फ्रूट्स वगैरह भी लगते हैं। ये लिविंग थिंग्स हो गए। नॉन लिविंग थिंग्स में यहाँ पे बारिश होती है, यहाँ पे रोशनी है, यहाँ पे सॉइल है, मतलब सारी की सारी नॉन लिविंग थिंग्स यहाँ पे मौजूद हैं। तो living things and non living things मिलकर यहाँ पे रेन फॉरेस्ट का इकोसिस्टम बनाती हैं। अब ये रेन फॉरेस्ट होते कहाँ पे हैं? ये हमारे पास होते हैं grow in the moist up uplands and lowlands near the equator. अब इक्वेटर क्या होता है? हमारी ज़मीन का दरमियान का हिस्सा, हम वो लाइन जो हमारी ज़मीन को दो हिस्सों में तकसीम करती है वो हमारा इक्वेटर होता है। और इक्वेटर के साथ साथ जितने भी अपर लैंड्स और लो लैंड्स के एरियाज़ होते हैं और मॉइस्ट होते हैं, मतलब कि गीले होते हैं, वहाँ पर रेन फॉरेस्ट ग्रो करते हैं। यहाँ के जो एनिमल्स होते हैं वो माउंटेन लाइन होता है और बनाना स्लग्स होती हैं। ये स्लग्स होती हैं जो कि बनाना की तरह लगती हैं, बनाना नहीं होती हैं। और इसके जो ट्रीज़ होते हैं वो डॉगलस फ्री फिर ट्री होते हैं। देखें ज़रा, ये हमारा माउंटेन लाइन है, ये बनाना स्लग है, ये बिल्कुल बनाना की तरह लगती है पर ये बनाना नहीं होता। और ये हमारे पास है डोगलस फिर ट्री। आज हम लोगों ने दो इकोसिस्टम को एक्सप्लेन किया, उम्मीद करती हूँ आपको समझ आई होगी और आप इसका कंसेप्ट लिए बार बार ताकि आपको फर्दर स्टडीज़ में हेल्प हो सके। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह न्यू तीन इकोसिस्टम के साथ आपके पास आएंगे। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।